Hello and welcome to the IAS Academia. आज है तारीख 6 दिसंबर और शुरू करते हैं प्रीलिम्स स्पेसिफिक CURRENT AFFAIRS का न्यूज़ डिस्कशन। हमारी पहली न्यूज़ है एसेंशियल कमोडिटीज को लेकर है। क्यों ये न्यूज़ में है? दरअसल हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर है उसने ये बोला है कि हर स्टेट को एक डिस्ट्रिक्ट वाइज एक प्राइस मॉनिटरिंग सेंटर स्टैब्लिश करना होगा। वो करेगा क्या, जितने भी एसेंशियल कमोडिटीज हैं, कमोडिटीज के जो प्राइस को वो हर डिस्ट्रिक्ट वाइज जो सेंटर होगा वो मॉनिटर करेगा कि क्यों बढ़ रही है, क्या इसके पीछे कोई होर्डिंग हो रही है, क्या ब्लैक मार्केटिंग हो रही है। तो इस प्रैक्टिस को रोकने के लिए ये district wise monitoring centre establish किए जा रहे हैं। अब एसेंशियल कमोडिटीज क्या होते हैं कि ऐसे प्रोडक्ट जिनकी सप्लाई क्यों रुक जाती है, होर्डिंग की वजह से या फिर ब्लैक मार्केटिंग। लोग कभी-कभी आप देखते हो ना कि जैसे, अ, चीनी रहती है, शक्कर रहती है, जब उनको दे-, पता चलता है कि इस साल गन्ने की खेती ज्यादा नहीं हुई है तो वो बहुत सारे शक्कर को होल्ड करने लगते हैं, तो चीनी की प्राइस एकदम से शूट अप कर जाती है। वही केस कभी हम राइस में देखने को मिलता है, कभी वीट को देखने को मिलता है, क्योंकि राइस है, वीट है, ये हमारी स्टेपल डाइट्स है। इसके लिए सेंटर क्या करेगा कि फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा जितने भी 750 जो प्राइस मॉनिटरिंग सेंटर खुलने वाले हैं। इसके साथ ही साथ डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने भी बताया कि वो 22 एसेंशियल फूड कमोडिटीज के प्राइस को वो मॉनिटर कर रहा है। तो वो एक, एक ऐसा सिस्टम स्टैब्लिश किया गया जिसमें वो रेगुलर डाटा प्रोवाइड हो सके कि इन 22 एसेंशियल फूड आइटम्स की जो प्राइस है वो कैसे वेरी कर रही है। अगर हम प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से देखें तो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट कब आया था? 1955 में आया था। क्यों आया था? हमारे जैसे फूड स्कैर्सिटी बहुत ज्यादा देखने को मिल रही थी। हम यहाँ तक कि हमको वीट पी एल फोर एटी हमें अमेरिका से इंपोर्ट करना पड़ा था वीट को। तो उस वक्त ये माना जा रहा था कि जो सबसे ज्यादा फूड सप्लाई की जो दिक्कत आ रही है वो होर्डिंग की वजह से आ रही है, लोग ब्लैक मार्केटिंग ज्यादा कर रहे हैं, मुनाफाखोरी ज्यादा कर रहे हैं। तो उसे रोकने के लिए एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट लाया गया था। इसके तहत क्या होती है, सेंटर नोटिफाई करती है कि ये पर्टिकुलर आइटम एसेंशियल कमोडिटीज में आती है, तो इसके सेंटर को पावर मिल जाती है कि वो उसके प्रोडक्शन को, सप्लाई को, डिस्ट्रीब्यूशन को कंट्रोल कर सकती है, ताकि इसके होर्डिंग को, इसके ब्लैक मार्केटिंग को रोका जा सके। और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर होती है कि कभी भी वो किसी आइटम को ऐड कर सकती है या फिर किसी, किसी आइटम को रिमूव कर सकती है। और इस एक्ट में खास प्रोविजन ये भी है कि फूड और नॉन फूड आइटम्स दोनों में ये अप्लाई होता है। तो अगर प्रीलिम्स में ऐसा स्टेटमेंट आ जाता है तो हमें पता होना चाहिए। तो अभी एसेंशियल कमोडिटी इसलिए भी चर्चा में है क्योंकि आपको पता है कि जो हमारे देश में इन्फ्लेशन है, जो वर्ल्ड वाइड में इन्फ्लेशन है, वो काफी हद तक बढ़ चुका है और खासकर फूड इन्फ्लेशन ज्यादा देखने को मिल रहा है वर्ल्ड में, क्योंकि आपको पता होगा कि कई जगह राइस की कमी हो रही है। इंडिया ने एक्सपोर्ट भी करा था, फिर बाद में जब हमने देखा कि हमारे देश में जो राइस की जो प्रोडक्शन है वो कम हो रही है, तो हमने भी राइस के एक्सपोर्ट में फिर बैन लगाया। तो इसी इन्फ्लेशन को देखते हुए इंडिया ने एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में इन 22 एसेंशियल कमोडिटीज को प्राइस को ट्रैक करने का सोचा है, ताकि इस देश में जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल में रखा जा सके। हालाँकि इसके क्रिटिसिज्म भी बहुत है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट के। इकोनॉमिक सर्वे ने बोला था कि ये प्रैक्टिस अच्छी नहीं है, जो एग्रीकल्चर गुड्स का जो ट्रेड होता है उस, उस ट्रेड को ही डिस्टॉर्ट करती है एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट। तो ये इसका बेसिक क्रिटिसिज्म है। अब चलते हैं आगे।
हमारी अगली news National Commission for Backward Classes NCBC को लेकर है। क्यों न्यूज में है? दरअसल एनसीबीसी को एक नया चेयरमैन मिला है, हंसराज अहीर। ये अब एनसीबीसी के नए चेयरपर्सन हैं। इसके साथ ही हमें पता होना चाहिए कि जो एक सौ दो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था 2018 में, उसके बाद से एनसीबीसी को एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का दर्जा दे दिया गया था। उसके पहले ये स्टेच्यूटरी बॉडी थी और 21 आर्टिकल के अंदर बनाया गया है आर्टिकल 338 बी को लेकर। तो एनसीबीसी क्यों बनी थी? जब आपको पता होगा इंदिरा साहनी केस आया था, इसमें 50% जो रिजर्वेशन के ऊपर लिमिट लगाई थी, उसके साथ ये भी बताया था कि जो डाटा है, जो लिस्ट को लेकर जो भी रिकमेंडेशन देनी होगी वो इसी बॉडी को देनी थी कि वो प्रूव कर सके कि ये पर्टिकुलर कम्युनिटी क्यों बैकवर्ड है। तब इस कमीशन की जरूरत पड़ी थी और तब 1992 में से स्टेच्यूटरी बॉडी के हिसाब से बनाया गया था, पर 2018 के बाद से इसे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का दर्जा दे दिया गया। अगर हम एनसीबीसी की बात करें तो इसमें एक चेयरपर्सन होगा, एक वाइस चेयरपर्सन होता है जो कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। और इनकी जो कंडीशन ऑफ सर्विस होगी, जो टर्म्स और टेन्योर्स होंगे, वो कौन डिसाइड करेगा? वो भी प्रेसिडेंट ही डिसाइड करेगा। अब कमीशन करता क्या है, एक तो इनके पूरी जो फंक्शनिंग होगी वो रेगुलेट करेगा, और इसका जो मेन काम ये है सेंट्रल गवर्नमेंट को रिकमेंड करना कि किस कम्युनिटी को ऐड करना है और किस कम्युनिटी को एक्सक्लूड करना है। मोस्टली यहाँ पे इंक्लूजन ही होता है। और जब कमीशन वर्क करती है तो वो as a civil court work करती है। यहाँ पे वो किसी भी अक्रॉस द इंडिया किसी भी ऑफिसर को वो क्वेश्चनिंग के लिए बुला सकती है। और ये बॉडी साथ ही साथ जो बैकवर्ड क्लासेस होती है उनके अपलिफ्टमेंट के लिए कुछ स्टेप सजेस्ट कर सकती है। और ये कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा इसलिए दिया गया ताकि इसे और पावर दी जा सके कि अगर कहीं बैकवर्ड क्लासेस के साथ कोई राइट्स का वायलेशन हो रहा है तो उनके खिलाफ जो भी प्रैक्टिसेस हो रही है इलीगल या फिर एट्रोसिटीज, उसे वो काउंटर कर सके। तो एनसीबीसी चूंकि अब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो UPSC पूछ सकती है। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज सोशल हॉस्टिलिटीज इंडेक्स को लेकर है। ये इंडेक्स कौन जारी करता है? ये अमेरिकन थिंक टैंक है जिसका नाम है प्यू रिसर्च सेंटर। ये ये मेजर करता है कि रिलीजियस बेसिस पर जो हॉस्टिलिटीज देखने को मिलती है माइनॉरिटीज को, वो मेजर करता है और उसके हिसाब से ये रैंकिंग प्रोवाइड करता है। तो जो 2020 में जो घटनाएं हुई थी उसके बेसिस पे इसने नई रैंकिंग जारी करी जिसमें उसने पहला स्थान इंडिया को दिया है। मतलब ये सबसे वेरी हाई कैटेगरी में आता है जहां पर माइनॉरिटीज में सबसे ज्यादा इंसिडेंट देखने को मिला है। जो हॉस्टिलिटीज है वो माइनॉरिटी कम्युनिटीज के अगेंस्ट ज्यादा देखने को मिली इंडिया में। उसके बाद नाइजीरिया है, अफगानिस्तान है, इसराइल है, माली है, सोमालिया है, पाकिस्तान है। इसका मतलब ये कि पाकिस्तान अफगानिस्तान से भी ज्यादा बुरी स्थिति है इंडिया में। और इसमें यह देखा जाता है कि क्या किसी ग्रुप में या ऑर्गेनाइजेशन या प्राइवेट इंडिविजुअल द्वारा कोई हॉस्टिलिटीज की जा रही है। जैसे आपको पता है कि 2020 में जब कोरोना का लॉकडाउन लगा था तो काफी हद तक जो सोशल मीडिया में काफी हद तक ट्रेंड चलाए जा रहे थे तबलीगी जमात को लेकर या फिर कोरोना जमात, ऐसा कुछ चल रहा था। और ये जो रैंकिंग है 2020 की है, तो उसी को घटना को देखते हुए सोशल हॉस्टिलिटीज इंडेक्स में इंडिया को टॉप पोजीशन पर रखा गया है। और इंडिया ऐसी रिपोर्ट्स को नकारता आया है क्योंकि हमारे देश में वैसे भी डेमोक्रेसी है, सोशल इंक्लूजन है हमारे देश में, तो ऐसे जो कंट्रोवर्शियल इंडेक्स है UPSC काफी कम ही पूछता है, पर फिर भी अगर पूछे तो हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी संस्था इसे जारी करती है। अब चलते हैं आगे।
हमारी अगली न्यूज स्टीम प्रोपेल्ड स्पेसक्राफ्ट को लेकर है। क्यों न्यूज में है? दरअसल ये पहला स्टीम प्रोपेल्ड स्पेसक्राफ्ट है, मतलब इसे, इसमें कोई बैटरी या फिर न्यूक्लियर एनर्जी से चार्ज नहीं हो रहा है, ये वाटर को ऐसे फ्यूल इस्तेमाल करेगा। जब ये वाटर होगा, इसको गर्म किया जाएगा, इससे जो भाप निकलेगी, जो स्टीम निकलेगी, उससे ये स्पेसक्राफ्ट रन करेगा। तो इस स्पेसक्राफ्ट को कहाँ भेजा गया है? इसे मून के ऑर्बिट में भेजा जा रहा है। इस स्पेसक्राफ्ट का नाम क्या है? इक्विलियस। इसे किसने डेवलप किया है? इसे जापान की स्पेस एजेंसी जाक्सा ने डेवलप किया है और इसे नासा के ओरियन स्पेसक्राफ्ट के द्वारा भेजा गया है। तो ये अपने आप में काफी पाथ ब्रेकिंग मोमेंट है, क्योंकि पहली बार स्पेसक्राफ्ट है जो स्टीम के बेसिस पे चलेगा, जो वाटर को फ्यूल यूज करेगा और स्टीम से रन करेगा। और सैटेलाइट का यूज ये है कि ये जो environment में जो रेडिएशन है उसे ही मेजर करेगा कि उससे जो हमारे, अ, एस्ट्रोनॉट्स हैं उन्हें कितना नुकसान होगा। और ये कहाँ सेटल होगा? ये second earth moon Lagrange point पर स्टैब्लिश होगा, E M L two. E M L two कैसी पोजीशन है? ये एक लैग्रांज पॉइंट है, मतलब जहाँ पर अर्थ का और मून का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है एक दूसरे को जो बैलेंस आउट करता है, तो उसे ही लैग्रांज पॉइंट बोला जाता है। तो ये बेसिक फैक्ट है स्टीम प्रोपेल्ड स्पेसक्राफ्ट को लेकर, जो UPSC डेफिनेटली पूछ सकती है। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली news China Indian Ocean region forum को लेकर है। क्यों न्यूज में? दरअसल इसकी पहली समिट आयोजित की गई थी। कहाँ पे आयोजित की गई थी? चाइनीज सिटी कुनमिंग में। अभी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आपको नाम ऐसा लग रहा हो कि China Indian Ocean region forum, पर इसमें इंडिया को इन्वाइट नहीं किया गया था। इसमें टोटल 19 कंट्रीज थे जिनको इन्विटेशन भेजा गया था चाइना की तरफ से, पर इंडिया को इसमें कोई प्र-, किसी भी प्रकार का इन्विटेशन नहीं दिया गया था। इस फोरम को किसने आयोजित किया था? China International Development Cooperation Agency CIDCA ने। इसकी थीम क्या रखी गई थी? Share development theory and practice from the perspective of the blue economy. इसमें टोटल 19 कंट्रीज को इन्विटेशन था। Indonesia, Pakistan, Myanmar, Sri Lanka, Bangladesh, Maldives, Nepal, Afghanistan, Iran, Oman, South Africa, Kenya, Mozambique, Tanzania, Seychelles, Madagascar, Djibouti and Australia. But China ने क्लेम किया था 19 कंट्रीज का, पर बाद में कई कंट्रीज ने किनारा भी किया, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया हो गया, मालदीव्स हो गया, मलेशिया हो गया। इन कंट्रीज ने बोला कि हमने इस फोरम में पार्टिसिपेट नहीं किया है। तो मतलब चाइनीज मीडिया ने ये झूठी अफवाह फैलाई थी कि ये भी कंट्री शामिल हुए थे। अब चाइना ने ऐसा फोरम क्यों ऑर्गेनाइज किया जिसमें इंडिया को इन्वाइट नहीं किया? एक तो पहली बात, ये जो एजेंसी है जिसने ये फोरम ऑर्गेनाइज किया था, China International Development Cooperation Agency, यही एजेंसी जो है वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को देखती है, और ये belt and road initiative Pakistan से भी गुजर रहा है, जिसमें इंडिया भी अपना क्लेम कर रहा है, तो इसीलिए इस फोरम से इंडिया को बाहर रखा गया था। और ये फोरम चाइना अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को और ज्यादा बढ़ावा देने के लिए और इंडियन ओशन में जो चाइना अपना दबदबा चाहता है, इसलिए भी ये फोरम ऑर्गेनाइज की गई थी। तो इंडिया को ऐसे फोरम में या इस चाइना के किसी भी प्रकार के ऐसे इनिशिएटिव को काउंटर करना पड़ेगा। तो अगर इस फोरम के बारे में UPSC पूछते हैं तो हमें पता होना चाहिए इसमें इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, ना ही इंडिया को इन्विटेशन आया था। अब चलते हैं आगे।
हमारी अगली न्यूज रीजनरेटिव एग्रीकल्चर को लेकर है। क्यों न्यूज में? जैसे आपको पता है कि कई जगह एग्रीकल्चर जो लैंड है वो डिग्रेड होते जा रहे हैं और उनकी जो एग्रीकल्चर लैंड की जो प्रोडक्टिविटी होनी चाहिए वो कम होती जा रही है, तो इससे हमारी फूड सिक्योरिटी खतरा है और पूरे वर्ल्ड वाइड ये खतरा है। इसीलिए जो आईपीसीसी की रिपोर्ट है, inter government panel on climate change, उसने ये बोला है कि हमें रीजनरेटिव एग्रीकल्चर की ओर ध्यान देना चाहिए। तो चूंकि ये न्यूज में है, ये टर्म न्यूज में है, तो UPSC ऐसे टर्म पे क्वेश्चन पूछ सकती है। तो रीजनरेटिव एग्रीकल्चर होता क्या है? ये एक टाइप का होलिस्टिक फार्मिंग सिस्टम है। इसमें आप सॉइल हेल्थ को, फूड क्वालिटी को, बायोडाइवर्सिटी को, वाटर क्वालिटी, एयर क्वालिटी, सबका ध्यान रखते हुए आप फार्मिंग करते हो। जैसे कि आपको राइस उगाना है तो आप ज्यादा पानी यूज कर रहे हो, तो इसका मतलब वो सस्टेनेबल नहीं है, वो रीजनरेटिव एग्रीकल्चर नहीं है। और दूसरा जो हमारी फार्मिंग होती है उसमें कई प्रकार के केमिकल्स यूज किए जाते हैं, फर्टिलाइजर यूज किए जाते हैं, इससे भी सॉइल को डिग्रेड होता है। तो इसको भी रोकना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा या ऑर्गेनिक फार्मिंग की ओर हमें शिफ्ट करना पड़ेगा अगर हम हमारी जो सॉइल की जो प्रोडक्टिविटी है उसे सस्टेन रखना चाहते हैं। तो इसके लिए हमें मिनिमाइज सॉइल डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा, क्रॉप्स का हमें डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा ताकि ज्यादा पेस्ट और डिसीज ना आ पाए। सॉइल कवर, सॉइल के ऊपर जो कवर होती है उसे हमें रिटेन करना पड़ेगा। लाइव स्टॉक को हम इंटीग्रेट करके चलना पड़ेगा ताकि हम हमारे जो एग्रीकल्चर लैंड है उसको ज्यादा से ज्यादा मैन्योर से उसको जो कार्बन उसका न्यूट्रिएंट्स है वो दे सके। नीड क्या है हमें रीजनरेटिव एग्रीकल्चर की? अगर इसी प्रकार सॉइल डिग्रेडेशन होता रहा तो आने वाले पचास सालों में पूरे देश के लिए, पूरे विश्व के लिए फूड सिक्योरिटी खतरा बन के निकल के आएगा। तो अगर हमारी सॉइल फर्टिलिटी को बचाना है, बायोडाइवर्सिटी को बचाना है, तो हमें रीजनरेटिव एग्रीकल्चर की ओर ध्यान देना पड़ेगा। आप चलते हैं आगे। अब एक लास्ट ईयर UPSC का क्वेश्चन देख लेते हैं जो 2016 में UPSC ने पूछा था, which of the following is are included in the capital budget of the government of India. तो जो हमारा कैपिटल बजट होता है उसमें क्या-क्या शामिल होता है? Expenditure on acquisition of asset like roads, building, machinery. Second है loan receive from foreign governments, loans and advance granted to states and union territories. तो कैपिटल बजट में क्या-क्या होता है? एक तो आपको देखना होगा जो हमारा कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, तो जब हम वहां पे खर्चा करते हैं रोड्स में, बिल्डिंग्स में, मशीनरीज में, तो ये ऑब्वियसली बात है कैपिटल बजट का हिस्सा है। उसके बाद जब हम लोन रिसीव करते हैं तो हमारा कैपिटल रिसीप्ट होता है, उसे भी कैपिटल बजट में इंक्लूड किया जाता है। और जो हम लोन से एडवांस ग्रांट करते हैं स्टेट यूनियन टेरिटरीज को, वो भी कैपिटल बजट का ही हिस्सा है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? वन, टू एंड थ्री। ये इजी क्वेश्चन था। इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे और CURRENT AFFAIRS के वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you, thank you very much.